आजकल अपनी हेल्थ को लेकर लोग जादा कॉंशिस हो गए हैं बात मीठे का करते हैं ऐसा कौन है जिसे मीठा पसंद ना हो लेकिन ज्यादा मीठा खाने के नुकसान भी बहुत हैं एक दिन में कितना मीठा खाना चाहिए ये बता पाना बहुत सरल नहीं है जब आप बिना मतलब चीनी का सेवन करने लगते हैं तो धीरे धीरे ये आपके शरीर पर नेगेटिव इंपेक्ट छोड़ने लगती हैं जरूरत से ज्यादा शूगर खाने पर मोटापा, डायबिटीज, बलड प्रेशर और डिप्रेशन जैसी परिशानिया शुरू हो जाती हैं बहुत से लोग मीठा छोड़ना भी चाहते हैं पर ये सब नहीं कर पाते अच्छा क्या आपने सोचा है कि अगर एक महीने तक कुछ भी मीठा नहीं खाया जाए तो क्या होगा दरसल ये ज्यादा मीठा खाने के नुकसानों के बारे में तो आप जानते ही होंगे के पेशिंट को तो मीठा खाना मना होता है और भी कुछ थित्यों में मीठा छोड़ने की सलहा दी जाती है अब जिनको किसी भी तरह की कोई परिशानी ना हो फिर भी वो मीठा खाना एकदम से छोड़ देते हैं तो क्या होगा World Health Organization की एक रिपोर्ट कहती है कि महिलाओं को पुरुषों से कम शक्कर यानि चीनी लेनी चाहिए पुरुषों को हर दिन ज्यादा से जादा 30 ग्राम और महिलाओं को हर दिन अधिकतम 25 ग्राम शक्कर खानी चाहिए शक्कर को slow poison यानि मीठा जहर कहा जाता है कारण ये है कि कई बिमारियों का कारण ये शक्कर होती है शक्कर के जяदा सेवन से शरीर में कई तरह की बिमारियां घर बनाने लग्ती है अगर आप शक्कर खाना पूरी तरह छोड़ देते हैं तो 30 दिन बाद आप पहले से कही जादा हलका और उरजावान महसूस करते हैं एक महीने तक चीन का सेवन छोड़ देना अच्छी बात है लेकिन नेचुरल स्वीट्स यानि प्राकरतिक मिठास से दूरी नहीं बनानी चाहिए जैसे फलों से मिलने वाला ग्लूकोज शरीर के लिए बहुत ही जरूरी होता है इसके बिना आपके शरीर में फैट बनाने के लिए ग्लूकोज की कमी हो जाएगी ये स्थिती आपके शरीर के मास पेशियों के लिए ठीक नहीं होती है फलों के साथ साथ ड्राइफ रूट से मिलने वाली मिठास भी अच्छी होती है